दोस्तों नो मस्कार स्वागत है आपका फियल स्टेडी मंत्राइटीब चैनल पे यूपी ट्रिपल सी जो लेकपाल भरती हमारी है वो कोट के अधीन है सिधी बात ये कोट में फसी हुई है इस्टे हटने के बावजूद भी इस्टे कंटीनुई कर दिया गया है इल्ली कली त परस्त कर लेना है तंद्रुस्त कर लेना है तभी हम आगे की मिलब कामया भी पापाएंगे आप देखो मैंने इस जो ठमनील में लिखाया है कि सरकार के सामने सब बोने हैं यह हकीकत बात है सरकार जो चाहेगी वहीं होगा और सरकार ने चाहलिया तो आड़ तारीकों यह आ आड़ चुलाई को आएंगे तो सब चीज वह बताएंगे कोट को कि ऐसे हो गया है यहां पहुच गई है वरती है तो फिर वो तुमारे जो जसाब है वह भी नहीं कर पाएंगे लेकिन क्या सिर्फ इसी के हिसाब से हो जाएगा कि क्या सिर्फ हमको सिर्फ सरकार बीडाल दे सरकार के लिए तो एक हमें काम कर नहीं है चार जून के बाद जैसे ही रियल्ट आएगा सरकार का फॉरमेशन हो जाए तक बारे तारीक तक बारे जून तक तो वैसे हमें बड़ा धरना परदर्शन करना है जो हमने पहले किया था 26 फरवरी को उसी प्रकार का अच्छा खासा लेवल पर एक दिन का नहीं कंसम दो दिन का जिसे सरकार को संग्यान आए कि बहुत ज्यादा परिसान है क्योंकि सरकार के पास दुनिया बर के काम रहते हैं आपका कहीं काम नहीं है और बहुत सरे लोग कहेंगे आठ जुलाई कोई समाप्त हो जाएगा लेकिन फिर भी हमें जो अमारी पार्टी है हमारी थ़र्ड पार्टी ग्रूप में हम झाओ हो रहे हैं उसके लिए हमें रुपया तो हमें किसी मूर्चे पर कमजोर नहीं पढ़ना है, अगर कमजोर पढ़ गए तो भईया वहां पर अगर कुछ होगा तो प्रहां पीसम जोगे सीज के लिए, सरकार तो सरकार की तरह काम करीगी, लेकिन फिर मैं कहारा हूँ, सरकार के सामने सब बोने है, सरकार ने कह दिया त फंडिंग हम करें, 25 लाग कम सकम टार्गेट हमारा होना चाहिए, इसके लिए हमें तीन हीरिंग के लिए कम सकम पईसा रखना है, अगर 8 तारीक को उपर नीचे हुगा, अगर तोड़ा बहुत कह दिया कि उसने अगली डेट दे दी, तो फिर क्या करोगे, पिर एक ही जो य किसी पर कोई व्यक्ति अगर पहले लोगों पर अलग लोगों पर जो फंडिंग हुई, उसमें किसी को विस्वास नहीं हो अलग बात है, क्या किया क्या ने किया हम को नहीं मालिम है, कि जो ये जो तुमारे एक सर्विसमें भाई है, वो बहुत अच्छे से इस पैसे को लेकिन आपको भी ये सोचना है, और सारे मोर्चों पर हमें बलकुल एकदम सफलता के साथ में, मतलब पूरी मजबूती के साथ में करना है, तभी हमें सफलता मिलेगी, चाहे तो हमारा सरकार को जगाना हो, एक तो जून में धरना करना है, बढ़िया वाला, कम सिर्म दो दि की देट है, तो दो जुलाई से वहाँ बैठ जाओ, पांच-छे दिन के लिए, तभी सरकार सुनेगी और SGI को भीज़ेगी जरूर, SGI आएंगे तो फिर भीया सारे के सारे जितने भी वकील हम खड़े करेंगे, उनके सामने कुछ भी नहीं है, और लेकिन हमारा वकील से अच्छी से अच्छा वकील जब ही खड़ा हो पाएगा, जब आप पैसे की भंडिक करेंगे, ठीक है, दोस्तों, सरकार के सामने सब बोने हैं, फिर मैं कह रहा हूँ, सरकार जब तक साथ नहीं आएगी, तब तक हमारा केस पर डेट पर डेट मिलती रहेंगी, इसलिए हम को 4 जून के बाद सरकार फॉर्मिशन होने दीजिए, बड़ा विशाल धरना करना है, और सभी 8000 लोग जितने भी हैं, उन सभी को आने की कोसिस करनी है, और आना ही है, ठीक है, तभी कुछ होगा, और तभी हमारा ये सॉलूशन निकल पाएगा, और हम तभी तैसिल मिल है, सबसे तंगड़ा वो आपका अपना फंडिंग करना है, और फंडिंग 25 लाग तक पहुचानी है, उसके बाद वो भी 30-40 खड़ी होगी, बहुत मजबूती के साथ, और ये फालतू का फैनिंगीदी छोड़ दीजिए, कि भगवान जाने किसी के उसको करके, मतलब कोई क यही मिली आया और उसने कह दिया कि यह हो जाएगा और वो हो जाएगा, तो ऐसा कुछ नहीं होगा, दोस्तों इस चीज का विस्वास मानिए, कि ऐसा कुछ नहीं हो सकता, जो आप सोच रहे हैं, जैस्ट कट अप वाले बच्चेओं की संक्या आप समझे नहीं रहे हैं कि इ जैसे 83.25 का टॉप गई है, 83.25 का टॉप गई है, जैसे चनल की, OVC की गई है, 80.25, अगर इस प्रकार से कट अप का लगा दूँ, जनल, OVC, SC, EWS और ST, महला, तो यह समझ लेना, कम से कम धाई जाल लोग तो जश्ट का टॉप पर हैं, क्या सब को निकाल देगी सरकार, इत इस प्रकार से नहीं होता है, बिस्वास रखो इस चीज़ का, कुछ नहीं होगा, कोई किसी से कुछ भी कहे, या सचेब ने कुछ भी कहा, ऐसा होता नहीं है, हमूमन, ठीक, तो आप इस चीज़ पर ध्यान रखो, बिसेश का आप फंडिंग करिए, बढ़िया से, 25 लाग त जो जैसे ही रिजल्ट, हम खतम आएंगे इसके, मतलब चार जून के बाद, तो योगी महराज से भी मिलना है, बार बार, दो चार बार मिलेंगे, तो उनका कुछ ना कुछ आस्वासन मिलेगा, तो फिर सब कुछ ठीक होता चला जाएगा, ठीक है दोस्तों, दन्यवाद,